जय श्री राधे, मैं Acharya Prasoon Kaushal, astrologer and motivational speaker. हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं जो उपाय लेकर के आया हूँ वो उन लोगों के लिए जो मुकदमों से परेशान हैं। मुकदमा लड़ लड़ के जिनका पूरा जीवन बीता जा रहा है और मुकदमा लड़ लड़ के जिनके जीवन की कमाई हुई सारी पूंजी खर्च हो गई है। बाबा परदादाओं से जो मुकदमा लड़ते चले आ रहे हैं, मुकदमा जीत नहीं पा रहे हैं, मुकदमे में विजय नहीं पा पा रहे हैं, ऐसे लोगों के लिए आज का मेरा उपाय है। उपाय बताने से पहले मैं आप सभी लोगों से विनम्र प्रार्थना, अनुरोध, निवेदन करना चाहूँगा कि स्टे होम, प्लीज़ घर में रहें, क्योंकि कोरोना वायरस नाम की महामारी है जो हमारे भारत देश में बढ़ती ही चली जा रही है। बार बार हाथों को साफ करें, मास्क का प्रयोग करें और स्टे होम, बार बार मैं कहूँगा स्टे होम, अपने घर पर रहें, सुरक्षित रहें, क्योंकि आप सुरक्षित रहेंगे तो आपकी फैमिली सुरक्षित रहेगी, आपका परिवार सुरक्षित रहेगा तो राष्ट्र सुरक्षित रहेगा। आइए मैं आपको उपाय बताता हूँ। देखिए करना क्या है, पहले सबसे पहला उपाय जो है वो है कि जब भी आप मुकदमा लड़ने के लिए जाएं कोर्ट में, तो एक मुट्ठी आपको चावल के दाने लेने हैं। एक मुट्ठी चावल के दाने में कोई भी टूटा हुआ चावल नहीं होना चाहिए, आप ध्यान रखिए। चावल के दाने लेके जाएं और जिस कोर्ट कक्ष में आपके केस की सुनवाई हो रही हो उस कोर्ट कक्ष में प्रवेश करते ही दाहिने तरफ आपको उन चावलों को फेंक देना है। एक बात ध्यान रखनी है कि चावल फेंकते समय आपको कोई देखे ना। आप ये प्रयोग करिए, निश्चित ही आपको मुकदमे में विजयश्री प्राप्त होगी। अब मैं जो दूसरा प्रयोग बता रहा हूं उन लोगों के लिए जो मुकदमा लड़ते लड़ते हार गए हैं, उन्हें कहीं से आशा नहीं लगती कि हम मुकदमा नहीं जीत पाएंगे, उन्हें अपने वकील के ऊपर संदेह है कि मुकदमा नहीं जीता पाएगा, उन लोगों के लिए उपाय है, उनको क्या करना है कि जब मुकदमे के लिए अपने घर से बाहर निकलें तो हत्था जोड़ी साथ में ले लें, उसमें सिंदूर लगा लें। अब बहुत से लोग ये सोचेंगे कि हत्था जोड़ी होता क्या है। हत्था जोड़ी एक जड़ है जो युगल रूप में होती है, वो आपको मार्केट में मिल जाएगी, किसी पंसारी की दुकान में भी मिल जाएगी या किसी जो औषधि लोग बेचते हैं उनके यहाँ आपको मिल जाएगी। और डिस्क्रिप्शन में आपको इस बारे में बता दूंगा कि हत्था जोड़ी क्या होती है। वो आपको लेना है, उसमें सिंदूर अवश्य लगा लेना है। एक तंत्र में प्रयोग की जाती है हत्था जोड़ी। इसको लेकर के आप जाइए, निश्चित ही आपको मुकदमे में विजय प्राप्त होगी। तीसरा प्रयोग क्या करना है आपको कि आपको एक नींबू लेना है और नींबू के चारों कोनों में एक एक लौंग को लगा देना है। चारों कोनों में जब आप एक एक लौंग को लगा देंगे, उस नींबू को आपको अपनी जेब में रख लेना है और जब मुकदमे के लिए जाएं उस नींबू को अपनी जेब में रख के लेके जाएं। ये प्रयोग करने से निश्चित ही आपको विजय मुकदमे में मिलेगी। और जब वे जाएं आप नींबू रख के, तो अपने इष्ट देव जो आपके हैं उनसे प्रार्थना अवश्य कर लें, हे मेरे इष्ट देव, मैं आपसे प्रार्थना कर रहा हूं, आप मुझे इस मुकदमे में विजयश्री प्राप्त कराएं। चौथा प्रयोग बहुत ही ध्यान से सुनिए।
आपको एक भोजपत्र लेना है, पूरा सजा हुआ भोजपत्र, टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। और एक लेनी है आपको अनार के पेड़ की लकड़ी, और एक आपको लेना है रक्त चंदन, लाल चंदन। उस अनार की पेड़ की लकड़ी से रक्त चंदन के द्वारा भोजपत्र के ऊपर उसका नाम लिखना है जिसके ऊपर आप, जिसने आपके ऊपर मुकदमा कर रखा हो। उसका नाम लिख के भोजपत्र को पैक करके आपको क्या करना है, शहद की शीशी के अंदर डाल देना है और उसे ऊपर से बंद करके रख देना है। ये प्रयोग करने से मैं आपको बताना चाहूंगा, ये प्रयोग मैंने बहुत से लोगों को बताया है। जो भी आपका शत्रु होगा, जिसने भी आपके ऊपर मुकदमा कर रखा होगा, उसका हृदय परिवर्तन हो जाएगा और वो आपके ऊपर से मुकदमा वापस ले लेगा। ये इतना शुद्ध प्रयोग है, इतना अच्छा प्रयोग है। अब मैं जो बताने जा रहा हूं वो एक मंत्र है। इस मंत्र को आपको सिद्ध कर लेना है। इस मंत्र को यदि आप सिद्ध कर लेंगे, एक महीने तक इस मंत्र को आपको नित्य प्रति पढ़ना है। इस मंत्र को यदि आप सिद्ध कर लेंगे तो मैं निश्चित कहना चाहूंगा कि आपको मुकदमे में जीतने से फिर कोई रोक नहीं सकता। आप फिर वो मुकदमा जीतेंगे ही। बहुत ही ध्यान से सुनिए क्या मंत्र है। ओम क्राम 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 ओम, फिर से मैं बोल देता हूं, क्राम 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 धूम्रसारी बदाक्षम विजयति जयति ओम स्वाहा। फिर से मैं बोल देता हूं, ओम क्राम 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 धूम्रसारी बदाक्षम विजयति जयति ओम स्वाहा। ओम क्राम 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 धूम्रसारी बदाक्षम विजयति जयति ओम स्वाहा। इस मंत्र का आपको ग्यारह हजार बार जप करना है, एक महीने तक नित्य प्रतिदिन। मतलब कम से कम ग्यारह हजार तो अगर कोई एक दिन में जप करे तो बहुत ही अच्छा, नहीं तो ग्यारह माला तो उसे रोज करनी ही है एक महीने तक। जब एक महीने में मंत्र सिद्ध हो जाएगा, फिर जिस दिन भी आप जाएंगे कोर्ट में अपने केस लड़ने के लिए, तो आपको कोर्ट के अंदर जाते जाने के बाद आपको एक ग्यारह बार मंत्र अपने मन में पढ़ लेना है। क्या? ओम क्राम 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 धूम्रसारी बदाक्षम विजयति जयति ओम स्वाहा। ये मंत्र आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप नोट कर सकते हैं। इस मंत्र का ऐसा अद्भुत प्रयोग है, इस मंत्र का यदि आपने प्रयोग कर दिया तो निश्चित ही जो सालों साल से आपका मुकदमा चलता आ रहा है, जिस पर आप सोच रहे हैं कि मैं कब विजय होऊंगा, कब विजय होऊंगा, इस मंत्र का प्रयोग करने से निश्चित ही आपको विजय मिल जाएगी। पूर्ण श्रद्धा से, पूर्ण विश्वास से जितने भी मैंने प्रयोग बताए हैं इनका आप प्रयोग करिए। भगवान के प्रति श्रद्धा रखते हुए, भगवान से प्रार्थना करते हुए निश्चित ही आपको आपके मुकदमों में विजय श्री प्राप्त होगी। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ राधे राधे।